Hello guys, this is Praful here, welcome you to my channel PM networking. आज हम लोग SUBNETTING का PRACTICE करेंगे। कल मैं आपको एक SUBNETTING क्लास सी का PRACTICE करवाया था और आज मैं क्लास बी और क्लास ए की PRACTICE करेंगे। आज आपकी पूरी की पूरी SUBNETTING गाइस क्लियर हो जाएगी। उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ेंगे। कल से आपका I P V four यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। आज, आज हम स्टार्ट करते हैं अपना पहला प्रॉब्लम SUBNETTING क्लास बी का लेके। एक मैं I P address ले लेता हूँ one seventy two dot one sixty eight dot one dot zero slash slash मैं क्या ले लेता हूँ, सेवनटीन ले लेता हूँ, राइट गाइज। ये क्लास बी की आईपी एड्रेस है, फर्स्ट ऑक्टेट से आप देख सकते हो। इसका जो बाय डिफॉल्ट सबनेट मास्क होता है वो क्या होता है, two fifty five dot two fifty five dot zero dot zero, right, two fifty five dot two fifty five dot zero dot zero. ये क्या आपका बाय डिफॉल्ट सबनेट मास्क है क्लास बी का। अगर मैं सबनेट मास्क सेवनटीन यूज़ कर रहा हूँ स्लैश वैल्यू, इसका मतलब जो मैं सबनेट मास्क यूज़ करूँगा वो two five five dot two five five dot one twenty eight dot zero. ये शायद आपको अब क्लियर होगी पूरी की पूरी कि ये सेवनटीन से स्लैश सेवनटीन से मैं सबनेट मास्क ये कैसे लिखा हूँ। और SUBNETTING के लिए आपका जो स्टेप मेथड है वो पहला स्टेप यही है। स्टेप वन की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले आपको सबनेट मास्क लिखना है, right. Subnet mask, subnet mask मैं लिख देता हूँ आपको स्टेप बाय स्टेप कि आप स्टेप बाय स्टेप SUBNETTING को कैसे सॉल्व करोगे, कैसे आप SUBNETTING करोगे। स्टेप वन में क्या करोगे, आप सबनेट मास्क लिखोगे, right. Step two, step two में आप क्या करोगे, block size निकालोगे, right, block size. Okay, formula मैंने बताया था आपको block size निकालने के लिए, two fifty six minus subnet mask, subnet mask आ, कौन से, कौन से ऑक्टेट का सबनेट मास्क, जिस ऑक्टेट में लास्ट वन होगा, जिस ऑक्टेट में लास्ट network बीट होगा, राइट। जैसे इसमें सेवनटीन लिखा हूँ तो मैं थर्ड ऑक्टेट में लास्ट वन है, राइट। फर्स्ट ऑक्टेट में पूरी की पूरी वैल्यू वन, सेकेंड ऑक्टेट में पूरी की पूरी वैल्यू वन और थर्ड ऑक्टेट में पहला वन और बाकी सब जीरो। ओके, तो यहाँ पे थर्ड ऑक्टेट में चेंज हो रही है। तो इस ऑक्टेट की सबनेट मास्क जो होगी, इस ऑक्टेट की सबनेट मास्क क्या है, वन ट्वेंटी एट। ये आप अपने फॉर्मूले को इसके अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया भी था पूरा फॉर्मूला, वो लिख लेना। ये सबनेट मास्क कौन से ऑक्टेट का होगा, जिस ऑक्टेट में लास्ट network बीट है। Step number third, step three, step third में आपको क्या करना है, नंबर ऑफ network निकालना है, नंबर ऑफ network, Number of network formula बताया था two to the power n, where n is the network bit goes in host bit. वो नेटवर्क बिट जो होस्ट बिट में गया हुआ है वो सारे नंबर ऑफ नेटवर्क बिट्स यहाँ पे पुट कर देना टू के पावर में। और स्टेप नंबर फोर में, स्टेप नंबर फोर में आपका क्या बच गया, valid host, valid host. इसका भी फॉर्मूला मैं बताया था two to the power h minus two. तो ये आपका चार स्टेप है, इस स्टेप के अकॉर्डिंग आप SUBNETTING करोगे, राइट। अब देखो हम SUBNETTING करते हैं इसका। ये मेरा आईपी एड्रेस है। अच्छे से अब आप इसको समझना, आप एक SUBNETTING अच्छे से सीख लो कि कैसे होती है। सारा आपका मेथड वही रहेगा, वही प्रोसेस रहेगा, आप क्लास सी का करो, बी का करो या ए का करो, राइट। तो आपको कोई भी एक अगर अच्छे से आता है तो आप कोई भी क्लास का आईपी एड्रेस का SUBNETTING कर लोगे, ओके। तो चलो, मेरा आईपी एड्रेस क्या था, one seventy two dot one sixty eight dot one dot zero slash seventeen, right. मैं सबनेट मास्क लिखा two fifty five dot two fifty five dot one twenty eight dot zero, right. मैं block size निकाला, block size क्या जाएगा two fifty six minus one twenty eight, मतलब क्या वन ट्वेंटी एट। ये सब में आपको प्रॉब्लम नहीं हो रही होगी गाइस block size निकालने में, ओके, क्योंकि ये सब हम देख चुके हैं पहले काफ़ी टाइम। आपको मैं ये सेवनटीन से ये कैसे आता है ये बता दिया बता दिया हूँ, और आपको ये block size भी निकलना काफ़ी टाइम बता दिया हूँ। ये चीज़ मैं काफ़ी टाइम इसलिए बोल दिया हूँ क्योंकि आप देखो पूरी की पूरी SUBNETTING जो आपका स्लैश वैल्यू है उसका जो सबनेट मास्क है उसी पे उसी पे खेल है पूरी SUBNETTING का, राइट। उसी से आप block size निकालते हो, उसी से आपको नेट नंबर ऑफ नेटवर्क पता चलता है, सब कुछ आपको इसी से पता चल जाएगा, ओके। तो ये चीज़ आपको अच्छे से आना चाहिए। अगर अभी भी आपको इसमें डाउट है तो आप पीछे का वीडियो देखो, अगर तब भी समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे बताओ, मैं और वीडियो बनाऊंगा और, और अच्छे से इसको क्लियर कर दूंगा। अगर मैं चाहूँ तो आपको दस दिन में कंटिन्यू SUBNETTING पढ़ाता रह जाऊंगा, बट आप जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आपको क्वेश्चन सॉल्व आपसे नहीं होगा। आप जब वीडियो देखते रहोगे, जब मैं पढ़ाता रहूँगा, आपको लगेगा कि हाँ समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है, राइट। बट आपको प्रॉब्लम होती जाएगी, जब आप एग्जाम देने के लिए जाओगे उस टाइम में आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, ओके। तो block size आपका क्या आ गया वन ट्वेंटी एट। अब मेरे को निकालना है number of network. Number of network क्या होता है two to the power n. N क्या, कितने नेटवर्क बिट गया है होस्ट बिट में, वन, एक बिट, तो two to the power one. Because देखो ना फर्स्ट ऑक्टेट में दो चार छः आठ, पूरे के पूरे eight bit, eight, right, one ये आपका फोर्थ ऑक्टेट में, बाकी सारे जीरो। तो ये एक बिट आप बोरो लिए हो, राइट। तो ये two to the power one यानी कि टू, मतलब आपका नेटवर्क कितना बनने वाला है यहाँ पे, दो नेटवर्क बनने वाला है, राइट। block size आपकी नेटवर्क की रहेगी 128 और आपका नेटवर्क बनने वाला है यहाँ पे टू। और valid host की अगर मैं बात करूँ तो valid host क्या हो जाएगा, यहाँ पे होस्ट बिट कितना, 32 बिट का आईपी एड्रेस होता है, जिसमें से आप 17 बिट नेटवर्क के लिए यूज़ कर रहे हो, तो कितना बच गया आपका 15। 15 बिट क्या है अभी आपका आईपी एड्रेस में होस्ट बिट, तो 2 to the power 15 minus two, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा guys, valid valid host. Two to the power 15 कितनी होती है, एक सेकेंड, hey Siri two to the power 15, two to the power 15,
Just a moment.
छोड़ो जो भी, two to the power 15 minus two, ये क्या हो जाएगा आपका valid host, two to the power 15 minus two. आप कैलकुलेट करके देख लेना इसमें क्या वैल्यू आएगी, वो मैटर वैसे नहीं करता है, आपका कुछ भी हो चलेगा, राइट। अब देखो हम नेटवर्क बनाना शुरू करते हैं, यहाँ डिस्टर्ब कर देता है फ़ोन। अब देखो हम नेटवर्क बनाना शुरू करते हैं, राइट। पहला नेटवर्क क्या होगा, यहाँ पे मैं लिखता हूँ नेटवर्क, नेटवर्क कितना नेटवर्क बनेगा गाइस, दो, नेटवर्क वन और नेटवर्क टू, ओके, नेटवर्क वन और नेटवर्क टू, दो नेटवर्क बनेगा। यहाँ पे मैं लिखता हूँ आपको network ID, network ID, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ फर्स्ट आईपी एड्रेस, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ लास्ट आईपी एड्रेस, और यहाँ पे लिखता हूँ मैं broadcast ID, broadcast ID. देखो पहला नेटवर्क का network ID क्या होगा, फर्स्ट, लास्ट और ब्रॉडकास्ट, ओके। पहला नेटवर्क का network ID क्या, 172.168। यहाँ तक तो मेरे को कुछ टच ही नहीं करना है, because class B का आईपी एड्रेस है और जो मेरा 16 बिट है स्टार्टिंग का वो तो मेरा रिजर्व है नेटवर्क के लिए ही, ओके। जो आपने नोटेशन देखा था वो network, network, host, host, right. तो ये दो बिट को तो आपको कुछ नहीं करना है, ऐसे एज it is लिख देना है, राइट। तो 172.168 तो मैं ऐसे ही लिख दिया हूँ, ओके। यही आपका है ना आईपी एड्रेस, ओके।
तो ये ऐसे लिख दिया। अब थर्ड ऑक्टेट में चेंज हो रहा है, ओके। तो थर्ड ऑक्टेट में पहले zero dot zero, okay, third octet. अब जो मेरी block size है उसको मैं ऐड करूंगा किस में, थर्ड ऑक्टेट में। क्यों? क्योंकि थर्ड ऑक्टेट में ही तो चेंज हो रही है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one seventy two dot one sixty eight dot, यहाँ पे ऐड करूंगा क्या, 128, block size आपका 128.0, राइट। ये आपका क्या हो गया पहला network ID और ये क्या हो गया आपका दूसरा network ID. पहला network ID की broadcast ID क्या होगी, तो इस आईपी की एक पहले वाली आईपी, क्योंकि यहीं पे तो ये आईपी खत्म हो रहा होगा ना, ये नेटवर्क खत्म हुआ, यहाँ से ये फिर शुरू हुआ, यहाँ पे ये खत्म हुआ होगा और यहाँ से ये शुरू हुआ, तो इससे जस्ट एक पहला वाला आईपी एड्रेस क्या होगा, इसका broadcast ID. इससे पहला आईपी क्या होगा, 172.168.127.255, यही होगा ना। अब आप अगर इसमें वन ऐड करो तो ये क्या हो जाएगा, 256, 256 मतलब ज़ीरो लिखोगे और वन यहाँ पे पुट कर दोगे, इसको दे दोगे तो 128 हो जाएगा इसका वैल्यू, राइट। तो ये आईपी यहाँ पे है, तो इससे जस्ट एक पहले वाला आईपी एड्रेस ये हो गया, ये आपका क्या है इस नेटवर्क का broadcast ID. अब फर्स्ट वैलिड आईपी क्या हो जाएगा, 172.168.0.1 और लास्ट वैलिड आईपी एड्रेस क्या होगी, 172.168.127 डॉट, ये 255 है तो 254। यहाँ से आईपी एड्रेस स्टार्ट हो रहा है और आते आते आपका यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। आप ये आईपी एड्रेस कंप्यूटर को असाइन नहीं करोगे और ये भी असाइन नहीं करोगे। असाइन कहाँ से करोगे, वन से शुरू करोगे और यहाँ तक देखो ऐसे आ रहा होगा zero dot one, zero dot two, zero dot three, आते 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 two five five dot two five five ऐसे जाएगा। लेकिन टू फाइव फाइव तक तो मेरे को लिखना ही नहीं है। मैं क्या करूँगा, one dot two five five आया होगा, उसके बाद two dot two five five आया होगा, उसके बाद one twenty seven dot one, one twenty seven dot two five three और उसके बाद टू फाइव फोर ऐसे आया होगा। ये चीज़ अगर आपको इसमें कंफ्यूज नहीं कंफ्यूज हो गए, नहीं समझ में आया तो अभी आप इधर भी समझ जाओगे। देखो इसका broadcast ID क्या होगा भाई, इसका अगर थर्ड नेटवर्क रहता है यहाँ पे तो वो क्या होता है, यहाँ पे आप वन ट्वेंटी एट और ऐड करते इसमें तो ये क्या हो जाता है one seventy two dot one sixty eight dot two fifty six dot zero. Two fifty six तो आप लिखोगे ही नहीं ना, राइट। तो इसीलिए तो ये नेटवर्क यहाँ पे ख़त्म हो गया। कहाँ पे, one seventy two dot one sixty eight dot two five five dot two five five. इससे जस्ट एक पहले वाला आईपी एड्रेस यही होगा ना, यही होगा ना। नहीं तो अगर नेक्स्ट नेटवर्क बनता तो ये यहाँ से बनता 256, लेकिन 256 तो होता ही नहीं है, तो मेरा नेटवर्क यहाँ पे क्या हो गया, ख़त्म। अब देखो जो क्लास बी का आईपी एड्रेस लिया था मैं one seventy two dot one sixty eight dot वन डॉट जीरो, राइट। तो जो अपना ये दो बिट था, दो ऑक्टेट था, फर्स्ट ऑक्टेट और सेकेंड ऑक्टेट, वो तो अपना फिक्स ही रहा यहाँ भी और यहाँ भी, राइट। लेकिन ये जीरो डॉट जीरो से स्टार्ट हुआ और टू फिफ्टी फाइव और टू फिफ्टी फाइव पे जाके ख़त्म हो गया। लेकिन उसको मैं दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक यहाँ तक one seventy, one twenty seven dot fifty five तक और दूसरा two five five dot two five five तक। तो आप जीरो डॉट जीरो से लेके two fifty five dot two fifty five तक को दो पार्ट में आपने डिवाइड कर दिया, देख लिया आपने। अब अगर इसको मैं फर्स्ट वैलिड आईपी एड्रेस की बात करूँ नेटवर्क टू की, तो क्या होगी one seventy two dot one sixty eight dot one twenty eight dot one, right. अगर मैं लास्ट की बात करूँ, ये आपकी ब्रॉडकास्ट है, सॉरी one seventy two dot one sixty eight dot क्या था two fifty five dot two fifty five, okay. अब इसकी ये लास्ट आईपी एड्रेस क्या होगी इस नेटवर्क की, तो one seventy two dot one sixty eight dot two five five dot, इससे जस्ट एक पहले वाला टू फिफ्टी फोर, यही तो होगा। तो ये वन ट्वेंटी एट हुआ पहला, फिर वन ट्वेंटी डॉट टू हुआ होगा, राइट। फिर ये आते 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 one twenty eight dot two fifty five हुआ होगा, राइट। अब वन ट्वेंटी फाइव के बाद एक और आगे क्या हुआ होगा वन ट्वेंटी नाइन डॉट जीरो, फिर क्या आया होगा वन ट्वेंटी नाइन डॉट वन, फिर टू थ्री थ्री होते होते ये कहाँ तक गया होगा टू फाइव फाइव डॉट वन, फिर two five one, two five five dot one, two five five dot two, two five five dot three four आते आते टू फिफ्टी फोर तक गया होगा। तो यहाँ से आप यहाँ तक आईपी एड्रेस कंप्यूटर को असाइन करोगे, ये आपका ब्रॉडकास्ट आईडी और ये आपका क्या network ID. होप गाइस कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा क्लास में subnetting इसको हम कैसे करते हैं। और यही मेथड है, आपको जितने भी जो भी क्लास का आईपी एड्रेस कोई भी ले लो और उसको सॉल्व करो। बट मैं आपको एक चीज़ बताऊं, subnetting की प्रॉब्लम ये है, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक नहीं होगा। जो मैं बुक दिया हूँ आपको उसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन और स्टेप बाय स्टेप समझा के बताया गया है। आप प्लीज़ वहाँ से सॉल्व करो क्वेश्चन को, subnetting को। अगर आपको डाउट हो वहाँ पे, उसमें सॉल्व करने में कुछ प्रॉब्लम है, तो मैं अपना नंबर दिया हूँ, मुझे कॉल करके भी आप पूछ सकते हो अगर subnetting में आपको डाउट है तो, राइट। बाकी चीज़ों के लिए कॉल लो नहीं है, लेकिन subnetting में डाउट है कॉल करके पूछो, because subnetting आपको स्ट्रॉन्ग करना होगा पहले, ओके। लेकिन आप क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करो, जितना हो सकता है उतना क्वेश्चन, दो तीन दिन आप subnetting पे टाइम दो, subnetting अपना अच्छा कर लो दो तीन दिन में, फिर आप आगे आराम से पढ़ते रहना, बहुत मज़ा आएगा पढ़ने में, राइट। अभी मैं एक क्वेश्चन इसी आईपी एड्रेस में देखो कुछ और करता हूँ।
इस आईपी एड्रेस को में अगर मैं इसको 17 को 18 अगर कर दूं, राइट, ये 17 को अगर मैं 18 कर दूं, 18 कर दूं, 19 कर दूं, 20 कर दूं, तो ये सब आप एक बार करके देखो सॉल्व करके। अगर मैं 18 करूंगा तो सबनेट मास्क क्या हो जाएगा, two fifty five dot two fifty five dot one one ninety two dot zero ये होगा ना, क्योंकि 128 एट्थ पोजीशन पे और 64 सेवन पोजीशन पे, राइट, बराबर है। तो ये आपका सबनेट मास्क हो गया। अभी आपका नंबर ऑफ network कितना हो जाएगा, number of network two to the power, इसमें दो बिट आप लिए हो बोरो तो टू the power four, यानी कि फोर network यहाँ पे बन रहा है, फोर network बन रहा है। block size क्या हो जाएगा, block size निकालोगे तो two fifty six minus one ninety two, जब आप इसको माइनस करोगे तो फोर और फिफ्टीन में से गया सिक्स जीरो, तो सिक्सटी फोर आपका क्या आ रहा है, block size. देखो अभी अगर इसी आईपी एड्रेस में मैं 17 को ये जगह पे 18 कर दिया तो network कितना निकल गया, फोर। अभी 17 था तो दो network बन रहा था, 18 किया मैं फोर network बन रहा है, राइट। अभी देखो अब block size क्या निकल गया इसका, 64। ओके, अब valid host क्या हो जाएगा, 32 में से 18 माइनस कर दो, जो बचेगा उतना होस्ट बीट हो जाएगा, two to the power host bit minus two, जो भी होगा आपका वो क्या हो जाएगा, valid host. एक network में उतना सारे valid host होगा। अब देखो अगर मैं इसको बनाऊंगा तो कैसे लिखूंगा, network one, network two, network three, network four, right. यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, network ID, network ID, यहाँ पे क्या लिखूंगा, फर्स्ट आईपी, यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, लास्ट आईपी, और यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, broadcast ID, broadcast ID. देखो पहला network क्या होगा, आप फिर से वही बात भाई, one seventy two dot one sixty eight dot zero dot zero, okay. भाई दूसरा network क्या होगा, block size क्या है आपकी 64, तो आप 64 ऐड करोगे। कहाँ पे ऐड करोगे, कौन से ऑक्टेट में चेंज हो रहा है, आपके थर्ड ऑक्टेट में, तो थर्ड ऑक्टेट में आप ऐड करोगे। तो दूसरा network क्या हो जाएगा, one seventy two dot one sixty eight dot क्या sixty four dot zero. Third network क्या हो जाएगा, one seventy two dot one sixty eight dot sixty four plus sixty four eight two one, one twenty eight dot zero. Fourth network क्या हो जाएगा, one seventy two dot one sixty eight dot, इसमें फिर से क्या ऐड करोगे, सिक्सटी फोर, तो दस 192। ये आपके चार नेटवर्क बनेगा अभी, network 1, network 2, network 3, network 4, right. First IP address क्या होगी इसकी, 172.168.0.1। लास्ट आईपी एड्रेस इसकी क्या होगी, उसके लिए आप इसका ब्रॉडकास्ट आईडी लिखोगे। ब्रॉडकास्ट आईडी क्या होगी, 172.168.63.255, सही 64 है तो 63.255 के बाद ही तो इसमें अब 1 ऐड करूंगा तो 64.0 आएगा आईपी एड्रेस, जो सेकेंड नेटवर्क स्टार्ट हो रहा है। जब ये यहाँ पे ख़त्म हो रहा है तभी तो यहाँ से ये स्टार्ट हो रहा है, राइट। तो जैसे आप नेक्स्ट नेटवर्क देखो क्या है, उससे जस्ट एक पहला वाला आईपी एड्रेस उसके पहले वाले नेटवर्क का ब्रॉडकास्ट आईडी हो जाएगा, और जस्ट ब्रॉडकास्ट से एक पहला आईपी आपका क्या हो जाएगा, लास्ट वैलिड आईपी एड्रेस 172.168.63.254। ये क्या हो जाएगा आपका लास्ट वैलिड आईपी। वैसे ही अगर मैं नेटवर्क नंबर 2 में बात करूं तो पहला आईपी एड्रेस क्या हो जाएगा, 172.168.64.1, ओके। और लास्ट की बात करूं तो इससे एक पहले 172.168. क्या 127.255, यही होगा ना, 127.255, इससे जस्ट एक पहला वाला आईपी, राइट। और लास्ट वैलिड आईपी क्या हो जाएगा, 172.168.127.254, ओके। अब इसको ऐसे लिखो, जो फर्स्ट ऑक्टेट का दो बिट, दो जो ये है 172 और 168, ये तो सब में सेम ही रहेगा, तो 127.254 लास्ट का 2 बिट, लास्ट का दो ऑक्टेट में ये होगा, राइट। इसमें भी अगर मैं इसमें बात करूं पहला फर्स्ट वैलिड आईपी एड्रेस की तो क्या होगी 128.1, और लास्ट की अगर मैं बात करूं तो ब्रॉडकास्ट आईडी क्या होगी, इससे जस्ट एक पहले वाला डॉट ज़ीरो, वन सेवेंटी टू डॉट, ठीक है, 172.168 मैं नहीं लिखता हूँ, 191.255 ये होगा ना, इसी के बाद ना होगा ये आईपी एड्रेस। और इसका ब्रॉडकास्ट आईडी अगर निकालूंगा तो मैं फिर से इसमें 62, 64 अगर ऐड करूँ तो ये क्या हो जाएगा 256, 256 से जस्ट एक पहले वाला आईपी एड्रेस यहाँ पे क्या होगा 255.255 और इधर 172.168, ये होगा ना इसका ब्रॉडकास्ट आईडी। तभी तो इसमें 1 ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे 256, ओके। अब देखो इसका आपका नेटवर्क थर्ड का ब्रॉडकास्ट ये था, तो वैलिड आईपी क्या हो जाएगी 191.254 इसका ये है, और इसका वैलिड फर्स्ट valid host क्या हो जाएगा ये one twenty eight dot one, right, ये valid host है आपका, इसमें आएगा। ओके, वैसे ही आप इसका भी लिख लोगे। ओके, तो ये आपका एक मेथड है, इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, राइट। अब मैं आपको ये बताऊं कि इसमें से क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आ सकता है। जो एडवांस लेवल की क्वेश्चन होती है, जो अच्छी क्वेश्चन है, वो कैसे बनता है मैं बताता हूं आपको। कि आपको एक आईपी एड्रेस दे दिया जाएगा, राइट। आपको आईपी एड्रेस दे दिया कुछ इस तरीके से कि वन सेवेंटी कि one seventy two dot one sixty eight dot sixty four dot nine slash आपको दे दिया क्या 18। देखो ये आईपी एड्रेस आपको दे दिया और पूछ दिया कि भाई इसका network ID बताओ। आप इसका network ID ये नहीं, वो ये मत बोल देना, ये तो अगर आपका क्लास लेस होता, क्लास फुल होता, जो बाय डिफ़ॉल्ट इसकी स्लैश वैल्यू 16 थी, अगर वो यूज़ करते तो आप ये बोलते कि भाई ये आपका नेटवर्क, क्योंकि एक ही नेटवर्क बनता उस टाइम में, तो भाई एक ही network ID रहता, यही बस। लेकिन अभी तो आपने subnetting क्या यहाँ पे 18 है, 18 है, आप इसको कैसे पता करोगे कि ये कौन से नेटवर्क में है? तो भाई 64.9 है ना, दो ऑक्टेट लास्ट के, तो 64 सबसे पहले तो कहाँ पे है, तो 64 यहाँ पे है, राइट। 64.9, 64 इसका पहला आईपी एड्रेस क्या है 64.1, दूसरा क्या होगा 64.2, 64.3 और 4 5 6 7 8 9, 9 9 जो है वो इसके, ये पहला आईपी और ये लास्ट आईपी, इस दोनों के बीच में ही जो कहीं पे होगा 9, राइट, 64.9 इसी दोनों के बीच में होगा ना कहीं पे, मतलब ये आईपी एड्रेस कौन से नेटवर्क से बिलोंग करता है 172.168.64.0, ये इसका क्या है network ID इस आईपी एड्रेस का। वैसे ही अगर मैं पूछूं आपको एक इस क्लास से क्वेश्चन लेके कि 172.168.128.9, 9 ले लो, 18 ले लो, कुछ भी ले लो, राइट, और स्लैश 18। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये कौन से नेटवर्क से बिलोंग करता है भाई, ये कौन से नेटवर्क से बिलोंग करता है आईपी एड्रेस, तो देखो आप 172.168.128.1 पहला आईपी, डॉट टू दूसरा, डॉट थ्री चौथा, वैसे ही 18 कहीं पे इस यहाँ से और इसके जो 254 है इसके बीच में कहीं पे आ रहा होगा ना डॉट एटीन, तो इसका network ID क्या हो जाएगा, ये 172.168.128.0। तो ऐसे आपसे क्वेश्चन, ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, आपको इस तरीके से निकालना है। अगर आप इतना बड़ा वो सोच बोलोगे कि मैं चार्ट बनाऊंगा उसके बाद निकालूंगा उसके बाद करूंगा, तो नहीं, आप जब इसको पढ़ोगे, सॉल्व करोगे तो आप खुद ही समझ जाओगे, बहुत ट्रिक सब है इसका। वो सब जैसे जैसे आप आगे पढ़ते जाओगे मैं भी आपको भी बताऊंगा, धीरे धीरे आप अभी सब समझ जाओगे। बट अब भी आप जो लेवल पे हो वो है आपको SUBNETTING सीखना पहले, राइट। जैसे आप एक बार SUBNETTING सीखे, मैं धीरे धीरे आपको बताते जाऊंगा। आपको तीन महीने का टाइम मैं बोला हूँ, तीन महीने में आप परफेक्ट बन जाओगे, सब कुछ आप समझ जाओगे, राइट। तो आराम से जो मैं बोल रहा हूँ वो करते जाओ, बस आपको ज़्यादा और ज़्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। ये सब आपका चुटकियों का खेल होगा, राइट। कर दोगे आप सब कुछ सॉल्व। अभी हम देखते हैं एक क्लास ए का SUBNETTING करके। क्लास सी का हो गया, क्लास बी का हो गया, अभी क्लास एक ए का भी ले लेते हैं। देखो क्लास ए का अगर मैं लूँ तो ten dot zero dot zero dot zero slash sixteen लूँगा, राइट। इसकी मैं SUBNETTING करूँगा। अब इसकी SUBNETTING करूँगा, बाय डिफ़ॉल्ट इसकी सबनेट मास्क क्या होगी, two fifty five dot zero dot zero dot zero. और जब सिक्सटीन में लिखा तो अब सबनेट मास्क क्या होगी, two fifty five dot two fifty five dot zero dot zero. तो भाई कितने बिट बोरो लिए हो, एट बिट बोरो लिया हूं मैं। कितना बिट, एट बिट, और बाकी सब जीरो, राइट। तो ये जो है आपका एट बिट, ये आप क्या किए हो, बोरो लिए हो। तो नेटवर्क क्या होगा भाई, two to the power eight, two fifty six. कितने नेटवर्क बन रहा है यहाँ पे, टू फिफ्टी सिक्स। नेटवर्क क्या हो गया, टू फिफ्टी सिक्स। कोई प्रॉब्लम नहीं। block size two fifty six minus क्या, सबनेट मास्क कौन जिस ऑक्टेट में लास्ट नेटवर्क बीट है, तो किस में है, सेकेंड ऑक्टेट में, तो टू फिफ्टी फाइव। कितना आ गया block size, one. Block size मेरा आ गया वन, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब valid host सिक्सटीन है तो सिक्सटीन होस्ट नेटवर्क बीट है तो सिक्सटीन और होस्ट बीट भी होगा, तो two to the power sixteen minus two, ये आपका क्या आ जाएगा, होस्ट बीट, ठीक। अब करें नेटवर्क बनाना, देखो कितने नेटवर्क बनेगा, टू फिफ्टी सिक्स, राइट। मैं लिखता हूँ network one, network two, network three, network four, network five, dot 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 two fifty five और टू फिफ्टी सिक्स, यहीं तक होगा ना, टू फिफ्टी सिक्स तक, वन से टू फिफ्टी सिक्स तक, राइट। अब देखो यहाँ पे लिखूंगा मैं network ID, network ID फिर से पहला नेटवर्क, दूसरा नेटवर्क, तीसरा नेटवर्क, चौथा नेटवर्क और पांचवा नेटवर्क, राइट। यहाँ पे लिखूंगा फर्स्ट आईपी, यहाँ पे लिखूंगा लास्ट आईपी और यहाँ पे लिखूंगा क्या, broadcast ID। भाई पहला आईपी एड्रेस network ID क्या होगा, ten dot zero dot zero dot zero, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। दूसरा भाई block size ऐड होगा, कहाँ पे ऐड होगा, सेकेंड ऑक्टेट में चेंज हो रहा है ना शायद, शायद क्या भाई कंफर्म शायद, राइट, सेकेंड ऑक्टेट में चेंज हो रहा है तो सेकेंड ऑक्टेट में यहाँ पे क्या करूँगा मैं, block size को ऐड करूँगा, तो ten dot one dot zero dot zero, right. दूसरा तीसरा नेटवर्क, पहला नेटवर्क, दूसरा नेटवर्क, तीसरा नेटवर्क, पहला दूसरा तीसरा network ten dot two dot zero dot zero, ten dot three dot zero dot zero, ऐसे ही नेटवर्क बनता जाएगा क्योंकि block size मेरा क्या है वन, राइट। आगे जाते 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 ये कहाँ तक चला जाएगा, ten dot two fifty four dot zero dot zero, और लास्ट का क्या हो जाएगा, सेकेंड लास्ट क्या हो जाएगा, ten dot two fifty four dot zero dot zero, और लास्ट क्या हो जाएगा, ten dot two fifty five dot zero dot zero. Okay, ये सेकेंड लास्ट और ये आपका लास्ट नेटवर्क, राइट। देखो इसका फर्स्ट valid host क्या होगा, तो ten dot zero dot zero dot one, okay. और इसका broadcast ID क्या होगा, broadcast ID क्या होगा, इससे जस्ट एक पहला वाला आईपी एड्रेस, देखो इससे जस्ट पहला वाला आईपी एड्रेस ट्रिकी यहीं पे है, टेन फर्स्ट ऑक्टेट तो ऐसे ही लिख दूंगा, वन है यहाँ पे one zero dot two fifty five dot two fifty five, ये होगा इसका गाइस फर्स्ट आईपी, इससे जस्ट एक पहले वाला। अभी देखो अगर मैं इसमें वन ऐड करूँगा, राइट, वन ऐड करूँगा, ये वन, ये टू फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, टू फिफ्टी सिक्स तो यूज़ करूँगा नहीं, ज़ीरो, और ये क्या करेगा, वन किसको दे देगा, इसको, ये भी ऐड करेगा टू फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, और ये वन जो था ये इसको दे देगा, ये यहाँ पे अपना नोट किया और टेन, यही आईपी एड्रेस है ना यहाँ पे, ये यही आईपी एड्रेस है ना, तो इससे जस्ट पहला वाला आईपी एड्रेस क्या होगा, ये आईपी एड्रेस जो मैं लिखा हूँ ऊपर, ओके, ten dot zero dot two fifty five dot two fifty five, और इसका लास्ट वैलिड आईपी क्या होगा, last valid IP, last IP address इससे जस्ट एक पहले वाला ये ब्रॉडकास्ट आईडी है, तो इससे जस्ट पहले वाला ten dot zero dot two fifty five dot two fifty four यही होगा ना, इससे जस्ट एक पहले वाला आईपी एड्रेस। ओके, अब यहाँ से ये आईपी एड्रेस स्टार्ट हुआ और यहाँ पे आके ख़त्म हुआ। यहाँ से आप मशीन को देना स्टार्ट करोगे और यहाँ पे एक नेटवर्क में ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आप इस पे आओगे, इसमें भी ऐसे आपको अगर ब्रॉडकास्ट लिखना है तो ये टू है, तो यहाँ पे ten dot one dot two fifty five dot two fifty five यही होगा ना, इससे जस्ट एक पहले वाला आईपी एड्रेस। अगर इसमें आप वन ऐड करोगे तो आपको ये आईपी एड्रेस मिल जाएगा, राइट। मतलब इसके बाद आईपी एड्रेस जो इसके बाद का आईपी एड्रेस है वो आपका ये है, राइट। और यहाँ पे जो ब्रॉडकास्ट होगी उसकी ये होगी, ये जो है आईपी एड्रेस, इसके बाद वाला आईपी एड्रेस ये है, क्योंकि यहाँ पे ये नेटवर्क ख़त्म हो रही है और यहाँ से नेक्स्ट जो आईपी एड्रेस है वहाँ से दूसरा नेटवर्क शुरू हो रही है। तो इसका valid first host, first valid IP address क्या हो जाएगा, ten dot one dot zero dot one, right. दूसरा ten dot one dot zero dot two, right, ten dot one dot zero dot three. ऐसे ऐसे आते आते आप पूरा का पूरा क्लास का आईपी एड्रेस कर लेना। ये आप समझ गए होंगे मेथड कैसे करना है क्लास ए में, यही मेथड है, यही यूज़ करके आपको पूरी subnetting करनी है। अगर आप देखो इसकी इसकी अगर मैं ब्रॉडकास्ट आईडी लिखूं तो क्या हो जाएगी, ten dot two dot two fifty five dot two fifty five, right. ऐसे ही आप आगे बढ़ते जाओगे। इसकी अगर मैं ब्रॉडकास्ट आईडी लिखूंगा तो क्या हो जाएगी, ten dot two fifty five dot two fifty five dot two fifty five, ये होगी ना सबसे लास्ट, राइट। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका नेटवर्क ही ख़त्म हो रहा है। इससे इसका जो सेकेंड, इसका जो लास्ट वैलिड आईपी एड्रेस होगा लास्ट नेटवर्क की, वो क्या होगी, ten dot two fifty five dot two fifty five dot two fifty four, यही होगा, यही होगा ना। तो देख रहे हो आप कैसे हम subnetting कर रहे हैं सब नेटवर्क में। अब मेरे को इस आईपी एड्रेस से कोई भी क्वेश्चन पूछेगा तो मैं इस चार्ट से आंसर दे सकता हूं। तो जब आप सॉल्व करोगे इस चार्ट चार्ट बना बना के जब आप सॉल्व करोगे, राइट, हर क्लास से पाँच पाँच क्वेश्चन करोगे तो पंद्रह क्वेश्चन, अगर पंद्रह क्वेश्चन भी आप अच्छे से कर लिए तो आपकी पूरी subnetting हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी। बट ऐसे अगर आप वीडियो देख रहे हो, मैं पढ़ा रहा हूँ, समझ रहे हो, तो आपको समझ में नहीं आएगी, फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ये था आपका कॉन्सेप्ट। अब मैं इसमें से कोई आईपी एड्रेस दे दूं आपको, बोल दूं ten dot three dot three dot zero slash sixteen, इसकी network ID बताओ। तो देखो आप क्या देखोगे कि सिक्सटीन नेटवर्क बिट है यहाँ तक, मतलब ये चेंजेस है यहाँ से, मतलब चेंज होगा, राइट। तो ये एक तो ये आप अगर यहाँ पे एट रहता तो आपका network ID ये होता, राइट। अभी आपको क्या देखना है, टेन डॉट थ्री कहाँ पे है, टेन डॉट थ्री यहाँ पे, अच्छा मतलब ये जो आईपी एड्रेस है वो इसी के अंदर होगा ना, ten dot three dot zero dot one, three dot zero dot two, ऐसे आते आते three dot zero dot two five five, फिर three dot zero dot three dot one dot zero, फिर three dot one dot two five five, फिर थ्री डॉट टू डॉट ज़ीरो, फिर three dot three dot two five five. तो ये टू और इसके बीच में आपका क्या आ जाता है, ये आईपी एड्रेस इसी के बीच में आ जाता ना। तो ये कौन से नेटवर्क से बिलोंग करता है, इस नेटवर्क से। तो इस सब के बहुत सारा ट्रिक है, वो सब ट्रिक मैं बताऊंगा धीरे धीरे कैसे निकाला जाता है। आप डायरेक्ट network ID सब फाइंड कर लोगे। अभी आप बस प्रैक्टिस करो बेसिक इजी SubNETTING की, इसको बोलते हैं हम इजी SubNETTING, राइट। इसमें ये सब ये सब जो क्वेश्चन है थोड़ा एडवांस लेवल का क्वेश्चन है, राइट। आपको जो क्वेश्चन मैं दिया हूँ उसको करो, आप बुक से क्वेश्चन लगाना शुरू करो, सॉल्व करना शुरू करो, फिर ही होगा गाइज, और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है SubNETTING का, राइट। प्रैक्टिस और कुछ नहीं। अब हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं VLSM, डिस्कस करता हूँ VLSM। अभी देखो आप जो अभी तक पढ़ रहे थे उसमें क्या था, एक यूनिफॉर्मली आप डिवाइड करें। एक काम करो, वीडियो बड़ा हो जाएगा, VLSM हम कल स्टार्ट करेंगे, राइट। VLSM कल स्टार्ट करेंगे और कल उसके बाद आगे भी बढ़ेंगे, राइट। अब आपका IPv4 खत्म हो गया है लगभग में, आप क्वेश्चन करना शुरू करो, आप धीरे धीरे एक्सपर्ट बन जाओगे इसमें। उसके बाद जब आप आगे पढ़ोगे, प्रोटो राउटिंग प्रोटोकॉल से पढ़ोगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी कुछ भी समझने में। इसीलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि उसको सॉल्व करो, राइट। अगर कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो मेरे से पूछो ना यार, मैं तो हूँ ही ना। बट अगर करोगे ही नहीं आप तो डाउट नहीं आएगी, डाउट नहीं आएगी तो पूछोगे क्यों, राइट। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। जो भी मैं आज करवाया हूँ उसको करो अच्छे से, आपकी SubNETTING क्लियर हो गई है। मैं थोड़ा शॉर्ट शॉर्ट में बता दिया आपको अभी, जिससे आप समझ जाओ और खुद से करो, नहीं तो मैं चाहता तो पूरी की पूरी सॉल्व करता, अगर सॉल्व करता तो फिर ज़्यादा टाइम लगता, वीडियो फिर बड़ा बड़ा बन जाता है, फिर मज़ा नहीं आता है, राइट। आज के लिए इतना ही रखते हैं गाइस।